आज मैं आपको विवाह में जो पंचसला का वेद विचार कैसे किया जाता है उसके बारे बताऊंगा जैसे आप में आपको विवाह महुर्थ के बारे में सारी चीज़ें सिखा रखी है विवाह कैसे विचारते हैं कैसे गुण मिलाते हैं लादार दोश कैसे शाधन किया जात कि यह सारह करता मैं पूब आप देचुका हूं हैं की वह आप रहे जारे से ज्ट तो बेन बीचार करना आपको आना चाहिए आप व्योग करते हैं उसका प्रियोग हम और भी जगे कर सकते हैं कि जैसे कण्या का वरण करने जाना है किशित्थकार में जाना है वी वास मंध्र कोई कारी करने तो उसमें भी हम इसका प्रियोग कर सकते हैं और उसका विचार कैसे गोचर करने हैं तो इसलिए पंचसलाका वेद को लापरवाई के साथ नहीं बहुत सावधानी पुर्वा करना चाहिए तो पंचसलाका में आप क्या करेंगे फिर मैं आपको बनाना पता देता हूँ किसको आप बनाएंगे कैसे इस तरह से पांच खड़ी लखीरे आप खिच देना एक दो तीन चार पांच और इसी तरह पांच पड़ी होई लखीरे एक दो तीन चार पांच इस तरह से आप लखी कि इसके बाद क्या करना है इसमें यह जो पॉरब का उत्तर का कौना यहां इसकी जच्छत्रों की गढ़ना सुरू करो गया पहलाना च्छत्र हमारा क्या है अश्वानी तो अश्वानी लेग दिए अश्वानी भार्वी क्रितिकार रोहणी मृषिराफ अद्रह पुनर्वशु पुख्य असलेखा असलेखा मगा पूर्वा फालबुनी उत्रा फालबुनी हास्त चित्रा श्वाति विशाखर अनुराधा अनुराधा जेस्ठा ये जेस्ठा मूल पूर्वा खाट पूर्वा खाट उत्रा खाट श्रवान और श्रवान और धनिष्ठा के बीच में क्या होता है आभिजित श्रवान आभिजित धनिष्ठा सत्र विखाट पूर्वा भाध्रपद उत्रा भाध्रपद और रियूति इस बगार आप 2800 रचत्र को ये तरह करम से आप जहां जहां बिंदू है सब पर देखें अब हमें इसका विचार करना है जो बिंदू देखते हैं जो रेखाएं आई है किस जो रेखा के सामने जो नच्छत्र होगा ये इसका बेद कर रहा है अब हमें क्या करना है माना विवाह करना किसी बच्चे के विवाह के बारें में और पज़ानकारी करनी है कि वह जो विवाह का नचत्र है उसमें हम विवाह करें कि निजस दिर कभी आप डेट आपने निकाल अग्यवी पंड़्ड़ देखते हैं कि हमारे पंचांगों में थोफ में उहरत दिये हुए विद्वान लोग खोब महरत देते तो उसका आप विचार कैसे करें को साथी की जो डेट है वो सही है कि नहीं तो उसमें आप इसे तरह पंचत सलाका बना लेना मानमें हमारा नचत् गें सामने आपके ने देखा कौन सा नचत्रा श्रवण अब कोई भी ग्रह आपकी कोई भी पापग्रह कौनसे हो गए सूरिया मंगल शनी रहो के तो कोई भी ग्रह इस रवण नचत्र में अगर बैठा है उस समय उस तारिक में दवाब कोचव देखते हैं पंचांगों में देखते हैं कि कोई भी नचत्र इस रोणा नचत्र कोई ग्रह बैठा हुए वह आए तो इस नचत्र कवा बेद हो जाएगा वो विवा के लिए हनिस्ट कारी हो जाएगा वो विवा करने की योग नहीं है laying पर कोई पर अबस्ता हो चांगों कि दारें तीन चत्र में देखा नहीं कि यहां पर कोई बैठी होई है कोई भी पाप ग्रह बैठी है तो उस तारिक में आप भी वहार की टेट नहीं निकालेंगे आप भी वहार की टेट निकालेंगे उस तक के लिए असल कारी होज़ा दामपतिजी उनके असल कारी हो जाएगा और इसका जो खल है बहुत जल्दी मिल जाता है एक महीने में अपना फ़ल दे देता है लोاط मान लो इवट राफाल गुली नक्तर है इस विभा की नश्यत्र में अब हमने देखा जो आप ग्रह गोचर देखते हैं न्यएव न्युर्ग निम्याट इस नचत्र का वो बेद हो जाएगा तो विवाह करोगे तो ग्रह के अनुशान कोई न कोई दिक्कत वो परेश्यानी वो दामपत चीवन में वो ग्रह खड़ी कर देगा तो वो डेट आप लोग फिर विवाह के लिए नहीं निकाल देगे उस डेट को आप लोग छोड़ देगे अब मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देता हूँ कि आप लोगों को देखना कैसे है पन्जित्सलाकगा करों पूरी जानकारी मैं आपको देंदू कि ये धियानक को बेद Νचत्रों में घ्रह होने से ढूनों नचत्र आपस में पिद होते हैं क्या कहने पेद मैं सser बद्वन उस नहीं हो जाते हैं और यसमें जित्राएं को दोनों नचतर आपस में बिद्ध होते हैं अशुमकारी हो वो ग्रह ऐसा नहीं जिसरोगे चटकापने देगास्रवण है तो यह दोनों यह नच्चतरा पस्पें अशुभकारी हो जाते हैं उस समय विवाह की योगित नहीं हो जाते हैं विवाही नहीं विशुभकारी करने जा रहे हैं तो पदोपर वेश्य हो दान है वरण है इस तरह की कार्यों की विद्ध हो जाता है नेक्स समझते हैं इसका जो हम विचार करते हैं मैंने का कि पंच सलाका बनाना पाच खड़ी पाच अड़ी रेखाएं खिचनी है और दो क्र सब्सक्राइब नहीं होगा मत जैसे मना अबरिक सरना चत्र है उत्तर खड़ी नहीं होगा शुक्र हें है बुद्ध है शुक्र है चंद्र बैठा हूआ है तो उसका वेदा नहीं होता है तो चंद्रमा का अगर वली है तो चंद्रमा का भी बनी होगा अगर चंदमान प्याइट है तो उसका बेद नहीं होगा अगर वा निष्टकारी है प्लूप बेद माला जाएगा अब नेक्टर देख लिए कि पाप युग्त नचत्र बेद होता है जिसे वुद्ध घ्रह बैढ़ गई तो हो गया अगर यह इसी तरह नचत्र आप ले जो नचत्र आप विवा करा रहा है उसमें भी कोई ग्रह बैठी हुई है उसके सामने वाले में नचत्र में बैठा हुए तब भी उबेद होगा जो नचतर आप ले रहा हैं विवान चतर ले रहा है तो इसमें जो नचतर में भेग रहा है था था बेद ना जाएगा है पापग्रह के वरतमान नचतर से जो पापग्रह के जो वरतमान नचतर से उसके अगला पिछला नचत्र पीडित होना असुफल होता है माना पाप ग्रह के जो बरतमान नचत्र है मालिया हमने किसी का उधार्ण लिया कि मूल नचत्र है विवा नचत्र है और इसका जो वेद है इसका वेद मालोपुनर वसु नचत्र है इसमें कोई पाप ग्रह बैठी होई है इसका बेन हो गया तो इसका मतलब है कि जो मूल नचत्र ने लिए तो इसका जो अगला पिछला नचत्र है अध्रा और पुख तो इसका जो फल होगा ये भी असुल फल दाई होगा कि एधे का जिए अध्रार और पोखि जो नचत्र है ये भी असुल भं दाई होगा पाप ग्रैक कि वर्थमानने चत्रक से अगला पिछला 500 पीडित होना अच्छण श्वारра पिछला नचत्र Reynolds से पूनरवर्षू है उसका ये दोनों नचत्र अगर पीडित हैं ये दोनों में अगर पाप ग्रहों से पीड़ेते हैं तब भी ये बेद होना जाएगा कहते हैं ये अभी असुखलता ही होता है कि वल्य नहीं कि हमने मूल नचत लिया पुनरबसू में ही ग्रह बैठी है तो असुखलते रही है एक सत्रिय भी आए गया कि अगले पिछले जो नचत लिए पुक है इसमें भी करप ग्रह बैठी हुई है तब भी वह बेद होगा वह भी असुखली की देगा इत्ला कि यहां ब्रह तो शुखले अक्रहा में समझ करके वा बेड़ विचार करते समय। इशिक्क भी मिया कष्ण समझे कि कि एक रेखा में परश्पर विवाह या कोई ग्रह बैठी हो मैं उ slipped हो रहा है प्रैइज्ट है इस अनलिए बेद हो रह है यह से सटमें ग्रेह बैटी हो तो विबा के लिए अशुभकारी होगा एक महीने में ही अपना सुपफ़ दे दिता है और इसका को हम पंछ सलाका का तुर्वेद करते हैं किसमें करते हैं बधु प्रवेश है बधु प्रवेश ने गोना है गोना है थाउना है उसमें आप इसक करें लिए प्रियोग करें दर्ण कोई भेट्टो नहीं है या बीवा की कारें भर भी ने मैं देंग्य कर दोस्त नहीं करते हैं ऊ-बशप्रिंप करते हैं तो इसका में आज सब्सक्राइब कर देगे तो दिक्कत आजाएगे एक सुत्र आपके कोई शुत्र बाग कि नहीं रहे गया पीड़ित नच्छत्र से नच्छत्र के जो भी नच्छत्राप का पीड़ित है माले मरीश्रा है तंद्रीश्रा से हमने लिया उसका उत्राखाड हुआ अगर यह पर पाप ग्रह बैठी है तो यह जो पीड़ित नच्छत्र हुआ हो कह रहे है कि पीड़ित नच्छतर के पदार्थ इस्चे संबंद्र जो पदार्थ होंगे उससे अस्वह और नच्छत्र-युक्त वाला भाव इस में जो उत्राखाड नच्छत्र से संमंद्रlic उस पंड़ली में पnov को वह भाव पीटित होगा और उसके बाद उत्राखाड नच्छत्र से जो जातक है जो नच्छत्र वाला जातक है वह उससे पीटित होता है और वह असुफ़त देते हैं इस प्रकार से वह असुफ़त की प्राप्ति होती है कि नच्छत्र के पादार्ति कैसे हो तो आपके पास कुन भी किताब होनी चाहिए नच्छत्र की रहें देखते हैं कि वंशाय भ्रूwsणी शुरि, बेवसाय कर्चत कारी है, सिल्पकार है, इस तरह से वो उस लचत्रों के बारे में उनके कारी क्या है, उनके कार कर्त्थवा इसके हैं, वो सारी जानकारी रोने दे रखे. तो आप इस तहरा के एक पुष्टक ले ले लेना, क्योंकि आपको कोई पत्रा देखते आप लोग ने खा होगा कि आटें टों के प्रिष्ट पे पंचांग देखो गए तुछ दिए साणिय मनी रहती पंचसला का अविवाह में पंचसला का चक्र, तो इस तरह के आपकों चक्र estam Turn 3. लेकिन हम पन्हेज्य देखना नहीं आता है लेकिन हमको विचार करना नहीं आता हैよ कि देखना यूण भी आना चाइए, मुश्त देख़ें किसी के बनाया गया है आप कोई समझ में आ गई होगी? किसी परकार कोई दिक्कत है तो बता देना जिसे पंज सलाका है इसी तरह सब्त सलाका भी बनाइड जाती है लेकिन ग्रैंक गोचर euh कि य कि परित करते όहं Taraage ये वीडियो के बार को सकते हो मैं आपको सब्त सलाका के बारे में भी जनकारी दो कि उसका आप कैसी विचार करेंगे कैसे देखेंगे वीडियो देखने के लिए आज सभी मित्रों का बहुत धन्यवाद